कन्फर्म पासवर्ड क्या होता है और कन्फर्म पासवर्ड में क्या डालें। स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कन्फर्म पासवर्ड होता क्या है और आपको कन्फर्म पासवर्ड में डालना क्या है। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। विस्तार में आपको समझाऊंगा। जब भी हम किसी भी अकाउंट पर, चाहे वो इंस्टा पे हो, फेसबुक पे हो, ट्विटर पे हो, स्नैपचैट पे हो, कोई भी सोशल मीडिया पे हो या फिर कहीं पर भी हम जब पासवर्ड बदलते हैं, उस वक्त पासवर्ड बदलने के टाइम पे या फिर अकाउंट जब हम क्रिएट करते हैं कहीं पर भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे, तो तब हमें नया पासवर्ड हमें बनाने के लिए बताया जाता है, ठीक है। तो नया पासवर्ड जैसे ही मैं अपना नाम यहाँ पे मैंने भर दिया तो उसके बाद में मुझे confirm password, confirm new password बताया जाता है। तो यहाँ पे बहुत से लोग समझ नहीं पाता है कि ये कंफर्म न्यू पासवर्ड क्या है। बहुत से लोग ऊपर में एक पासवर्ड भरने के बाद नीचे अलग पासवर्ड डालते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कंफर्म पासवर्ड का मतलब, कंफर्म पासवर्ड का मतलब ये होता है कि ऊपर में जो पासवर्ड आपने भरा है वही, वही पासवर्ड को एक बार दोबारा आप यहाँ पे भर के कंफर्म कर दीजिए। इसका अर्थ ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने राज दे दिया one two three five six और यहाँ पे Raj one two three five six मैंने दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड का अर्थ यही होता है कि ऊपर में जो पासवर्ड दिया गया है वही पासवर्ड को एक बार कंफर्म करते हुए आप नीचे में भी वही पासवर्ड आप भर दें। कंफर्म पासवर्ड का अर्थ ये होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना कंफर्म पासवर्ड को भर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। कंफर्म पासवर्ड में आपको अलग पासवर्ड नहीं भरना है, वही पासवर्ड भरना है जो ऊपर में आपने भरा हुआ है। वो ये दोनों सेम ही पासवर्ड होता है, ठीक है। तो मैं विश्वास करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching, bye bye.